Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर फाइव, आजादी से पूर्व सरकार का स्वरूप। ये हमारा class-6 चल रही है। तो लास्ट वीडियो हमने किया था राजस्थान की प्रमुख सभ्यताएं, तो वहां आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है कि किस सभ्यता से छत्तीस चांदी की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, जिनमें से आठ मुद्राएं पंचमार्क की थी। ठीक है, तो आपने सुन लिया अच्छे से कि किस सभ्यता से छत्तीस चांदी की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, जिसमें से आठ मुद्राएं पंचमार्क की थी। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, तो मैं सभी के आंसर देखूंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर। रविवार का दिन था। दिशा अपनी माँ के साथ गांव के पनघट पर पानी भरने गई थी। पानी लेकर आते समय उसने पनघट के पास बने हुए पुराने किले पर कुछ लोगों को घूमते हुए और फोटो खींचते हुए देखा। ये देखकर उसने माँ से प्रश्न किया, क्या किया कि ये लोग कौन हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं। तो माँ ने बताया कि ये क्या हैं, पर्यटक हैं और इस पुराने किले को देखने आए हैं। दिशा ने वापस प्रश्न किया, इस किले में ऐसा क्या है जो ये देखने आए हैं? माँ ने बताया, ये किला बहुत पहले इस गांव के जागीरदार ने बनवाया था। वे इसमें रहते थे और इसकी प्राचीनता के कारण पर्यटक इसे देखने आते हैं। अब दिशा ने एक और प्रश्न कर दिया और फिर क्या किया उसने कि ये जागीरदार कौन होते हैं। तो उसके मन में बहुत सारे क्वेश्चन आते रहे धीरे धीरे करके। तो अब उसने पूछ लिया कि ये जागीरदार कौन थे, अब वे कहाँ रहते हैं। तो माँ ने कहा कि पहले जागीरदार ही गांव के प्रशासक होते थे, इनके पास ही गांव की देखरेख की जिम्मेदारी होती थी। दिशा माँ से कुछ और प्रश्न पूछती उससे पहले ही घर आ गया और उसके प्रश्नों का सिलसिला टूट गया। दिशा के मन में जागीरदार को लेकर कई प्रश्न घूम रहे थे। दूसरे दिन दिशा ने स्कूल में अपने अध्यापक से कक्षा में आते ही प्रश्न पूछ लिया, जागीरदार कौन होते थे, ये अब कहाँ गए? तो अध्यापक ने कहा, चलो आज आपको जागीरदार और जागीरदारी व्यवस्था के बारे में जानकारी देता हूँ। आजादी से पहले हमारा राजस्थान वर्तमान स्वरूप में नहीं था। यह मुख्यतः विभिन्न रियासतों में विभाजित था, जो हम भी पढ़ चुके हैं। ये रियासतें स्वतंत्र राज्य की तरह शासन संचालन करती थी। रियासतों के शासक अपने मंत्रियों, जागीरदारों की सहायता से शासन का संचालन करते थे। शासक शक्ति का सर्वोच्च केंद्र राजा होता था। शासन का यह प्रकार राजशाही शासन कहलाता था। तो पहले क्या था, राजशाही शासन।
अब देखिए, तो यहाँ तक तो आपको ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से आपको समझना है कि राजशाही शासन का स्वरूप। राजस्थान की विभिन्न रियासतों में सिसोदिया, राठौर, कछवाहा और चौहान आदि वंश शासक राज्य करते थे। ये अलग-अलग राज्य थे, किंतु शासन व्यवस्था लगभग समान थी। विभिन्न रियासतों में शासन संचालन के लिए केंद्रीय व्यवस्था के पदाधिकारी राजा, मंत्री, बख्शी, खंजाची, परगना अधिकारी थे। तो सभी जगह अलग-अलग व्यवस्था थी, लेकिन राजस्थान की जो विभिन्न रियासतें थीं वहां पर राज्य तो अलग-अलग थे, लेकिन शासन व्यवस्था लगभग समान थी। तो देखिए, जिस तरीके से हम लोग पढ़ते हैं मौर्य काल में, मुगल काल में शासन व्यवस्था अलग-अलग दिखाई देती है, उसी तरीके से यहाँ पर राजपूत शासन काल में लगभग समान ही थी। तो ये जो पद हैं ये भी सभी के समान थे। और सबसे जो बड़े होते थे, सबसे बड़ा पद किसका होता था यहाँ पर, वो होता था राजा का। राजा राजा राज्य की संपूर्ण शक्ति का सर्वोच्च केंद्र होता था। सामान्यतः राजा अपने सलाहकारों एवं मंत्री परिषद के सदस्यों के सहयोग से शासन संचालन करता था। नेक्स्ट है मंत्री। मंत्री कौन होता था? राजा अपने शासन कार्य में सहायता हेतु मंत्रियों की नियुक्ति करते थे। प्रमुख मंत्री को क्या कहते थे? दीवान कहते थे। राजा समय समय पर इनकी मंत्रणा करके राज्य कार्य की जटिल समस्याओं को सुलझाते थे। तो यहाँ पर बस यही लाइन याद रखनी है आपको, बाकी सभी चीजें तो बहुत ही सामान्य हैं कि जो प्रमुख मंत्री होते थे उनको क्या कहते थे? दीवान कहते थे। नेक्स्ट देखिए बख्शी। सेना को वेतन देने तथा सेना संबंधी अन्य कार्यों की जिम्मेदारी बख्शी की होती थी। तो याद रखना है कि बख्शी कौन होता था? जो सेना को वेतन देता था, सेना संबंधी सभी कार्यों की जिम्मेदारी जो है वो किसकी होती थी? बख्शी की होती थी। खंजाची। अब ये खंजाची कौन होता था? जो कि आमदनी और खर्च के हिसाब को क्या करता था? संतुलित करता था कि कितना आमदनी हुई है इस साल, कितना खर्च हुआ है, इनका सभी का हिसाब किताब रिकॉर्ड कौन रखता था? खंजाची। और बचत को सुरक्षित कर राजकोष में वृद्धि करना खंजाची का कार्य होता था। तो ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखना है आपको। राजा के बारे में सभी जानते हैं कि राजा कौन होता था, मंत्री कौन होता था ये भी जानते हैं। याद रखना है बख्शी होता था जो सेना को वेतन देता था, सेना संबंधी सभी कार्य करता था बख्शी, ठीक है, इसी की जिम्मेदारी होती थी। और खंजाची ये क्या करता था? जो भी सालाना आमदनी होती थी, खर्च होता था, इनका हिसाब किताब रखता था, जो बच जाता था उसे राजकोष में जमा कर देता था। नेक्स्ट देखिए परगना अधिकारी।
परगना यानी कि जिन्हें हम आज क्या कहते हैं, जिले कहते हैं। राज्य परगनों में विभाजित था, जो कि आज भी राज्य क्या है, जिलों में विभाजित है, तथा परगने में शांति व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी परगना अधिकारी की होती थी। तो इसको तो बहुत आसानी से याद किया जा सकता है। परगना यानी कि अभी जिले हैं उनसे याद रखना है, और जब परगना अधिकारी है तो क्या करेगा, परगना की क्या करेगा, रक्षा करेगा, जिम्मेदारी उसी की होगी। ग्राम राज्य की सबसे छोटी इकाई थी, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है वो बनता है। राज्य की सबसे छोटी इकाई किसे कहा जाता था, ग्राम को। ग्राम का प्रशासन ग्राम पंचायत करती थी, ठीक है। तो अब ये भी याद रखना है, क्यों याद रखना है, ऑप्शन में आ जाएगा कि ग्राम का प्रशासन जो है वह कौन करता था, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, ग्राम समिति, इस तरीके से आ जाए तो याद रखना है ग्राम पंचायत जो थी वो उस समय भी ग्राम का प्रशासन करती थी। तो ये हमने देखा। नेक्स्ट देखिए, जागीरदारी व्यवस्था क्या थी। तो अब अध्यापक ने क्या बताया जागीरदारी व्यवस्था के बारे में कि एक व्यवस्थित राज्य के लिए प्रशासनिक व्यवस्था अनिवार्य तत्व है कि वह प्रशासन जो है उस राज्य का किस तरीके से चलाया जाएगा। राजस्थान के मध्यकाल का संपूर्ण शासन तंत्र राजा और जागीरदारी व्यवस्था पर आधारित था। कब की बात हो रही है? राजस्थान के मध्यकाल। मध्यकाल में क्या था? जो संपूर्ण शासन तंत्र था वो राजा और जागीरदारी व्यवस्था इसी पर डिपेंड था। राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था रक्त संबंध और कुलीय भावना पर आधारित प्रशासनिक और सैनिक व्यवस्था थी। तो यहाँ पर देखिए ये लाइन जो कि इम्पोर्टेंट है, और वो क्यों है, राजस्थान की जो जागीरदारी व्यवस्था थी वो रक्त संबंध पर आधारित थी। यानी कोई अगर बड़ा बेटा अगर जागीरदार है तो जैसे पिताजी अगर जागीरदार हैं तो पिताजी की मृत्यु के बाद बड़ा बेटा, ठीक है, बड़े बेटा अगर है उसकी मृत्यु हो जाती है तो फिर उससे छोटा बेटा, इस तरीके से रक्त संबंध पर आधारित था, ठीक है, कुलीय भावना पर आधारित था। राजस्थान में जागीरदारी व्यवस्था का मूल तत्व था कि राजा की मृत्यु के बाद बड़ा पुत्र राजा बनता था। राजा अपने छोटे भाइयों को जीवन यापन के लिए भूमि आवंटित करता। भाई बंधु को दी गई इस भूमि का स्वामी जागीरदार कहलाता था। तो देखो हम देखिए हम मुगल काल में क्या पढ़ते हैं कि वहां पर ऐसा नहीं होता था कि बड़े बेटे को ही बना देते थे, वहां पर जो भी शक्तिशाली होता था वो बेटा बन जाता था राजा। लेकिन राजपूत काल में क्या होता था कि यहाँ पर कितने भी बच्चे हों लेकिन जो बड़ा बेटा होता था वही राजा बनता था। राजस्थान में जागीरदारी व्यवस्था का मूल तत्व था कि राजा की मृत्यु के बाद बड़ा पुत्र राजा बनता था और राजा अपने छोटे भाइयों को जीवन यापन के लिए क्या देता था, भूमि दे देता दे देता था और भाई बंधु को दी इस भूमि का स्वामी जागीरदार कहलाता था। तो अब आप समझ गए होंगे कि जागीरदार कौन होते थे।
जागीरदार का कार्य क्या होता था कि उस जागीर की सुरक्षा करना और उसका शासन संचालन। उसके बाद योग्यता के आधार पर जागीरें प्रदान की जाने लगी, ठीक है। पहले तो क्या था, पहले हमने देखा कि राजा की मृत्यु के बाद बड़े बेटे को दिया गया। बड़ा बेटा जो है वो अपने छोटे भाइयों को जीवन यापन के लिए भूमि दे देता था, ठीक है। लेकिन उस थोड़े समय के बाद ही परिवर्तन आया, तो अब जो ज्यादा शक्तिशाली होता था उसे उसी तरीके की जागीरें प्रदान की जाती थी योग्यता के आधार पर। कक्षा में बच्चे रुचि से सुन रहे थे, तभी शिखर ने शिक्षक से पूछा कि ये व्यवस्था कब से प्रारंभ हुई, इसके बारे में भी बताइए। अध्यापक जी ने कहा, मैं आपको इसके प्रारंभ और इसके स्वरूप के बारे में बताता हूँ। यहाँ हम पढ़ेंगे जागीरदारी व्यवस्था का प्रारंभ कैसे हुआ। जागीरदारी व्यवस्था का प्रारंभ कब हुआ, इस संबंध में अब तक कोई निश्चित मत नहीं बन पाया है, लेकिन राजस्थान में इसका विकसित एवं स्पष्ट स्वरूप राजपूतों के शासनकाल से प्रारंभ हो गया। राजस्थान भूभाग पर राजपूतों की विभिन्न शाखाओं ने अपने राज्य स्थापित किए, जो उनकी रियासतें कहलाई। रियासतों की सुरक्षा और शासन व्यवस्था के संचालन हेतु शासकों ने जागीर व्यवस्था प्रारंभ कर दी, ठीक है। तो राजस्थान में जो भूभाग थे उन वहां पर जो राज्य स्थापित किए गए उनको क्या कहा गया, रियासतें कहा गया, ठीक है। उनकी उन रियासतों की सुरक्षा के लिए, संचालन के लिए जागीरदारी व्यवस्था प्रारंभ हो गई। तो यही मान लेते हैं कि जागीरदारी व्यवस्था जो है वो यहाँ से प्रारंभ हो गई। जागीरदारी व्यवस्था का स्वरूप, राजस्थान में यह रक्त संबंध पर आधारित सगोत्रीय कुलीय व्यवस्था थी और राजा महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर जागीरदारों को नियुक्त करता था। राजा और जागीरदार के संबंध स्वामी और सेवक के नहीं होते थे, बल्कि भाईचारे एवं सौहार्द पर आधारित होते थे। तो राजपूत काल में जो राजा होता था और उसके जो जागीरदार होते थे, तो उनमें ऐसा संबंध नहीं होता था कि मालिक और नौकर का हो। वो बहुत ही अच्छे तरीके से भाईचारे की भावना के आधार पर रहते थे। उसके बाद जब मध्यकाल आया, मध्यकालीन जागीरदारी व्यवस्था के स्वरूप में क्या आया, परिवर्तन आया। तो मध्यकाल में देखिए, मुगल काल में मुगलों से संधि के कारण, मुगलों से संधि होने लगी राजपूतों की, तो अब परिवर्तन तो आएगा ही। तो शासकों की जागीरदारों पर निर्भरता कम हो गई। शासक मुगल मनसबदार बन गए और उन्हें मुगलों का संरक्षण प्राप्त हो गया। इससे शासक जागीरदारों के साथ स्वामी जैसा व्यवहार करने लगे।
तो जैसे ही मुगल काल आया तो पहले क्या था, बहुत भाईचारे की भावना रहती थी राजा और जागीरदार के बीच में, लेकिन अब जब परिवर्तन आया तो कैसा हुआ कि स्वामी का रूप धारण कर लिया किसने, शासक ने, ठीक है, और जागीरदारों के साथ स्वामी जैसा व्यवहार करने लगे। प्रारंभ में जागीरदार युद्ध एवं शांति के समय राजा को अपनी सेवाएँ देते थे, लेकिन मध्यकाल में सेवाओं के साथ कर कर व्यवस्था निर्धारित कर दी गई। तो देखिए कितना परिवर्तन आ गया, जिसका उल्लेख जागीर पट्टे में किया जाता था। मुगल शासन प्रणाली की कुछ व्यवस्थाओं का प्रभाव राजस्थान पर भी पड़ा। रियासतों ने अपने प्रशासन को परगनों और ग्रामों में विभाजित कर दिया, ठीक है। तो कैसे परिवर्तन आया, तो ये आपने देखा। सबसे पहले जब राजपूत काल था तो उस समय ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, बहुत ही अच्छे तरीके से रहते थे राजा, जागीरदार, वहां की प्रजा। लेकिन जैसे ही मुगल काल आया, सारी व्यवस्थाएं जो हैं वो बदल गई, परिवर्तन आ गया। तो यहाँ से देखिए कुछ भी नोट करने वाला बात नहीं है, यहाँ तो केवल क्या है, बस थोड़ा सा समझने वाली बात है कि किस तरीके से जागीरदारी व्यवस्था में परिवर्तन आया। नेक्स्ट देखिए अब अंग्रेजों का शासन आया तो अब और परिवर्तन आएगा। अंग्रेजी राज्य की स्थापना के साथ ही भारत प्रशासनिक दृष्टि से दो भागों में बट गया, पहला ब्रिटिश भारत और दूसरा रियासती भारत। ब्रिटिश कालीन भारत केंद्र शासित प्रदेशों और 11 प्रांतों से बना हुआ था। सभी प्रांतों के अलग-अलग गवर्नर थे जो कि भारत के गवर्नर जनरल के प्रति उत्तरदायी थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन तो हो गया समाप्त। अब भारत के प्रशासन का सीधा नियंत्रण इंग्लैंड के ताज एवं संसद के नियंत्रण में आ गया। तो देखिए फिर परिवर्तन आ गया। लॉर्ड कैनिंग को गवर्नर जनरल के साथ साथ भारत का प्रथम वायसराय नियुक्त किया गया। तो ये हम आगे चलकर डिटेल में पढ़ेंगे ये सभी चीजें, ठीक है। तो यहाँ बस आप इस चैप्टर को थोड़ा सा बस आपको सुनते हुए जाना है, यहाँ से ज्यादा फैक्ट जो है वो निकल कर नहीं आएंगे। अंग्रेज सरकार द्वारा विभिन्न अधिनियम पारित कर भारत के शासन संचालन किया जाने लगा। 1935 ईस्वी का जो भारत सरकार अधिनियम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला अधिनियम 1935 का, जिसे 1 अप्रैल 1937 में लागू किया गया। तो इसके द्वारा क्या हुआ, अजमेर मेरवाड़ा के प्रशासन में परिवर्तन लाया गया। अब इसे विदेश और राजनीतिक विभाग के स्थान पर भारत सरकार के गृह विभाग के अंतर्गत लाया गया। किसे? अजमेर मेरवाड़ा को। गृह विभाग के अंतर्गत आने का प्रमुख प्रभाव यह हुआ कि अब इस क्षेत्र के सभी कानून संघीय कार्यपालिका द्वारा बनाए जाने लगे।
ना कि गवर्नर जनरल द्वारा, ठीक है। तो अब संघीय कार्यपालिका जो है उसका अहम रोल हो गया। पहले किसका था? गवर्नर जनरल का, वही सभी कानून बनाते थे। लेकिन 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम आया और यह 1 अप्रैल 1937 को लागू किया गया, उसके बाद संघीय कार्यपालिका जो थी उसने सारा शासन जो है संभाल लिया, ठीक है। तो ये चीज भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और ये लाइन भी याद रखनी है कि अजमेर मेरवाड़ा का प्रशासन जो है इसमें परिवर्तन कब आया? जब 1935 ईस्वी का भारत सरकार अधिनियम आया था। देश की आजादी के बाद राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया शुरू हुई। राजस्थान की प्रथम, प्रथम विधानसभा के लिए उन्नीस सौ बावन में चुनाव हुए। देखिए ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। राजस्थान की प्रथम विधानसभा के लिए चुनाव कब हुए? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। टीकाराम पालीवाल प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री बने, ठीक है। इस लाइन को पूरा याद रखना है। राजस्थान की प्रथम विधानसभा के लिए चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुए और मुख्यमंत्री बने टीकाराम पालीवाल, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री। तो चलिए ये चैप्टर होता है आपका समाप्त। जागीर पट्टा, हमने देखा जागीर पट्टा एक शब्द आया था, तो ये क्या होता है? वह पत्र जिसमें शासक द्वारा प्रदान की गई जागीर का उल्लेख होता है। मनसबदारी, तो मुगल काल में हमने शब्द देखा मनसबदारी। मुगल काल में प्रचलित एक प्रशासनिक प्रणाली को क्या कहते थे? मनसबदारी। और ये अकबर ने प्रारंभ की थी, वो हम जैसे ही बड़ी क्लासेस में आते जाएँगे वहां हम देखते जाएँगे। निर्वाचित का अर्थ क्या होता है? चुना हुआ, ठीक है। निर्वाचित का अर्थ क्या होता है? चुना हुआ। अब आते हैं इसके अभ्यास प्रश्न पर, तो इनको भी देखते हैं फटाफट से। सेना को वेतन देने और सेना संबंधी अन्य कार्यों की जिम्मेदारी होती थी, तो किसकी होती थी? फटाफट से इसका आंसर बताइए। तो यहाँ पर क्या रहेगा आंसर? यहाँ रहेगा बख्शी, ठीक है, बख्शी इसका सही आंसर रहेगा। राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे, तो बिल्कुल हाल ही में आपने ये अभी अभी पढ़ा, कौन थे? मोहनलाल सुखाड़िया, जयनारायण व्यास, हरिदेव जोशी या टीकाराम पालीवाल। तो आंसर क्या रहेगा सही? टीकाराम पालीवाल, ठीक है, इसको याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए सुमेलित करने को है ग्राम, ग्राम को हम किससे सुमेलित करेंगे? ग्राम को हम करेंगे सुमेलित राज्य की सबसे छोटी इकाई। मनसबदारी क्या था, जो कि हमने अभी शब्दावली में भी पढ़ा कि यह मुगल कालीन प्रशासनिक व्यवस्था। और जागीर पट्टा क्या था? जागीर पट्टा एक पत्र जिसमें शासक द्वारा प्रदान की गई जागीर का उल्लेख होता था, ठीक है। तो ये चीजें जो हैं वो मैंने आप लोगों को बता दी है। चैप्टर जो है वो इतना ज्यादा मुश्किल नहीं था, यहाँ पर चार पांच क्वेश्चन ही आप लोगों के निकल कर आएँगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.